और मर्यादा कहे जाने वाले मर्यादा पुरुषोत्तम की आकृति की तस्वीरें और झंडे हैं और तमाम मर्यादाओं को तोड़ते हुए माँ बहन की गाली वाले गाने बजाए गए। वो वायरल है पूरे सोशल मीडिया पर। प्रधानमंत्री जी को इसका संज्ञान लेना था, मुख्यमंत्री जी को इसका संज्ञान लेना था, केंद्रीय कानून मंत्री को इसका संज्ञान लेना था कि और हिंदू धर्म गुरुओं को भी इसका संज्ञान लेना था। और इससे नुकसान हमें नहीं है, इससे नुकसान पूरे देश को है, लेकिन ज्यादा सनातनियों को है, जिनकी आस्था राम पर है, उनका उनको नुकसान, उनका कद छोटा हो।
बुलडोजर नजर आया है मुंबई में,
बुलडोजर मुसलमान पे, जिसके घर में ये भक्तों की टोली घुसी, जिसको जहां उसी को जिसके माँ बहन को गाली दी गई उसी पर बुलडोजर चलाया गया।
उसी पे ही बुलडोजर,
यही अगर रामराज है, लोग, मैं कह रहा हूं जिनकी आस्था आज राम पर है, जिस तरह से राम को प्रस्तुत किया है इन लोगों ने, लोग भाग छोड़ देंगे, लोग छोड़ेंगे छोड़ेंगे ना।
मतलब आस्था छोड़ने लगेंगे, राम पर जो आस्था है वो छोड़ देंगे। बड़ी बात।
और रामराज में आज मनुष्य को मारा जा रहा है, राम का नाम लेकर मारा जा रहा है, राम राज में उनके साथ अत्याचार किए जा रहे हैं, उन्हें डराया जा रहा, खबरदार जो घर से निकल गया बुलडोजर चला दूंगा, मैं तुझे गाली बकूं, मैं तेरी माँ बहन करूं, मैं तुझे तेरी मस्जिद पे बड़ा वाला झंडा बांध दूं, तेरे चर्च पे बांध दूं। बांधा गया चर्च पे भी, आपने वो तस्वीर भी देखी है। और मस्जिदों के गेट पे जो गाने हैं वो तो चल ही रहे हैं साहब, वो तो रुक नहीं रहे हैं। रामचंद्र जी के विषय में शायर मशरिक अल्लामा इकबाल ने कहा कि है राम के वजूद पर हिंदुस्तान को नाज, अहले नजर समझते हैं जिनको इमाम हिंद। मतलब उसका नाम लेना और किसी पर हमला कर देना, नाम लेना और किसी के घर में घुस जाना, नाम लेना और माँ बहन की गाली दे देना। नाम से आवाज आ गई जय श्री राम, तो आदमी कहता है जल्दी छोड़ो काम और जल्दी से यहाँ से भागो, निकलो, कहीं आ गया। मुसलमानों घबराने की तुम्हें कोई जरूरत नहीं है, इनको उपद्रव मचाने दो, इनको राम का नाम बदनाम करने दो, इनको ही नुकसान होना है, हमें नहीं होना। हमें तो दो चार दस लोग मरेंगे मरेंगे, मर ही रहे हैं। और खास करके जो अब राम जी के नाम पर जो कुछ हो रहा है वो पूरा देश देख रहा, पूरा देश देख रहा। मुझे उम्मीद है देश के लोग इसको गंभीरता से लेंगे। मैं देश के उन तमाम सेकुलर सोच रखने वालों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं, अब आप चुप मत रहिए। आपके सामने अगर कोई राम का नाम लेता है तो दिल बड़ा होना चाहिए, खुश होना चाहिए कि कोई राम भक्त आया है। लेकिन आज जैसे नारा मेरे कान में आ जाए जय श्री राम, भगदड़ मच जाता साहब, आ गया कोई लगता है मामला। ये सोच बदलिए देश में। और
राम मंदिर के उद्घाटन समारोह में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जो शब्द थे वो देश भर में गूंज रहे हैं। वो शब्द क्या थे उस पर हम बात करेंगे। राम को लेकर उन्होंने कहा कि राम ही विधान है, राम ही विचार है, राम ही सब कुछ है, और भी बहुत सारे शब्दों का इस्तेमाल किया। हमारे साथ हाफिज गुलाम सरवर हैं। ऐसे वक्त में किस तरह से देखते हैं राम विचार, राम विधान, इन सब बातों का जिक्र किया है। क्या मैसेज ये देश के लोगों को जा रहा है?
नहीं, विचार तो है राम, लेकिन विधान नहीं है। विधान तो भारत का संविधान है। और प्रधानमंत्री जी को धर्म गुरु की तरह अपनी वाणी नहीं रखनी चाहिए। जो सनातन धर्म के धर्मगुरु हैं, जो हिंदू धर्म के धर्मगुरु हैं, उनको ये सब अधिकार प्राप्त है कि वो राम जी के विषय में उनकी विशेषताओं को आम लोगों के बीच ले जाकर रखें, कृष्ण जी की विशेषताओं को रखें और दूसरे अवतारों की विशेषताओं को वो रखें। लेकिन प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, केंद्रीय मंत्री, विधायक, सांसद, पॉलिटिकल पार्टियों के अध्यक्ष अगर ये भी राम जी और कृष्ण जी की ही बात करते रहेंगे तो भारत के संविधान की बात फिर कौन करेगा? ये एक सवाल बड़ा सा पैदा होता है। देश चलता है, भारत भारत जो चलता है वो संविधान से चलता है और भारत के लोगों को संवैधानिक पद पर बैठे जो लोग हैं उनको चाहिए कि संवैधानिक भाषाओं से समझाएं। आज जहां विधि विधान के साथ प्राण प्रतिष्ठा हो रहा था, वहीं कानून की धज्जी भी लखनऊ में, मुंबई में, भारत के कई शहरों में उड़ाए गए। आपने वो वीडियो सोशल मीडिया पर ज़रूर देखा होगा जिसमें आ, वो भक्तों की एक टोली है और बाज़ाब्ता वो सारे धार्मिक प्रतीक चिन्ह और सारे झंडे हैं और मर्यादा कहे जाने वाले मर्यादा पुरुषोत्तम की आकृति की तस्वीरें और झंडे हैं और तमाम मर्यादाओं को तोड़ते हुए माँ बहन की गाली वाले गाने बजाए गए। वो वायरल है पूरे सोशल मीडिया पर। प्रधानमंत्री जी को इसका संज्ञान लेना था, मुख्यमंत्री जी को इसका संज्ञान लेना था, केंद्रीय कानून मंत्री को इसका संज्ञान लेना था कि और हिंदू धर्म गुरुओं को भी इसका संज्ञान लेना था, साधु संतों को भी कहना चाहिए था कि आप देखो भाइयों, ऐसा काम न करो, राम के नाम को बदनाम न करो। यदि धर्म को इस तरह से प्रस्तुत करेंगे तो इससे आपका नुकसान है। मैं तो कहता हूं कि इस वक्त जो धर्म है, हिंदू धर्म, इस वक्त वो सिर्फ सत्ता का धर्म होकर रह गया है और इससे नुकसान हमें नहीं है, इससे नुकसान पूरे देश को है, लेकिन ज़्यादा सनातनियों को है जिनकी आस्था राम पर है, उनका उनको नुकसान, उनका कद छोटा हो रहा।
पर हाफिज साहब,
उन
पर सवाल सवाल यही है कि जब पूरा देश राम में है का और न्यूज़ चैनल से ये कहा जा रहा है कि भाई अब जो है राम राज्य स्थापित हो गया, आज जो है एक नए भारत की नींव रखी जा रही है, उसी दिन देश के अलग-अलग कोने से, जैसा आप बता भी रहे हैं, वीडियो आई है, खबर आ रही है कि राम के नाम पर ही उपद्रव हो रहा है। कौन लोग हैं वो? कार्रवाई भी होती हुई नजर आ रही है।
नहीं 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 नहीं, कार्रवाई नहीं हो रही किसी पर।
हाँ।
ये ये न्यूज़ मत चलाइएगा कि कार्रवाई होती नजर आ रही है।
बुलडोजर नजर आया है मुंबई में।
बुलडोजर मुसलमान पे, जिसके घर में ये भक्तों की टोली घुसी, जिसको जहां उसी को जिसके माँ बहन को गाली दी गई उसी पर बुलडोजर चलाया गया।
हाँ, उसी पे ही बुलडोजर।
यही अगर रामराज है तो योगी जी और मोदी जी के लिए अगर चिंता का विषय नहीं है तो आने वाले दिनों में जनता बड़ी तेज़ी से सोच बदलती है। देखिए, सोच बदलने में समय नहीं लगता, बाद में उन्हीं लोगों को लगेगा यार ये तो धर्म की बदनामी है और ये धर्म अगर ऐसा है तो फिर छोड़ो इस धर्म को, और लोग छोड़ने लगेंगे। ये बड़ी बात मैं कह रहा हूँ। लो, मैं कह रहा हूँ जिनकी आस्था आज राम पर है, जिस तरह से राम को प्रस्तुत किया है इन लोगों ने, लोग भाग छोड़ देंगे, लोग छोड़ेंगे छोड़ेंगे ना।
मतलब आस्था छोड़ने लगेंगे, राम पर जो आस्था है वो छोड़ देंगे। बड़ी बात आप कह रहे हैं।
बड़ी बात मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं साधारण बात कह रहा हूँ। नेचर है, हमें बताया जाता है टीवी पर कि ये शैम्पू खरीदिए, इससे आपके बाल बड़े होंगे। हमने खरीदा और मालूम हुआ कि बाल झड़ने लगे।
राम कोई प्रोडक्ट नहीं है,
पहले सुनिए, पहले सुन लीजिए, पहले उदाहरण दे रहा हूँ। और मैंने शैम्पू खरीदा और बाल झड़ने लगे, तो हम उस शैम्पू को छोड़ेंगे कि नहीं छोड़ेंगे?
पर वो प्रोडक्ट नहीं है, आप प्रोडक्ट में।
आज नहीं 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 बताया गया, बताया गया कि राम ने, राम वो हैं जो सबरी के जूठे बैर खाए थे, राम वो हैं जो कुत्ते को भी न्याय मिला था राम राज में।
मैं यहाँ पर यहाँ पर आप दिखा देता हूँ, आस्था है, आधार है, विचार है, विधान है, चेतना है, चिंतन है, प्रतिष्ठा है, प्रताप है, प्रभाव है, प्रवाह है, नेति है, नीति है, नित्य नित्यता है, निरंतरता है, ये सब है।
सिर्फ शब्द है, कथनी और करनी में अंतर होता है। यदि आप व्यवहार में वो चीज़ नहीं लाते हैं और आप गुफ्तार में, शब्दों में, भाषणों में, तो भाषण से राम जी के पथ पे आप चल नहीं सकते। आपको उस पथ को जो धार्मिक पुस्तक कहता है कि रामचंद्र जी के राज में, यानी राम राज में कुत्ते को भी न्याय मिला था, मिला था, ये ऑन रिकॉर्ड किताब की बात बता रहा हूँ। पशु को न्याय मिला और राम राज में आज मनुष्य को मारा जा रहा है, राम का नाम लेकर मारा जा रहा है, राम राज में उनके साथ अत्याचार किए जा रहे हैं, उन्हें डराया जा रहा। खबरदार जो घर से निकल गया बुलडोजर चला दूंगा, मैं तुझे गाली बकूं, मैं तेरी माँ बहन करूं, मैं तुझे तेरी मस्जिद पे बड़ा वाला झंडा बांध दूं, तेरे चर्च पे बांध दूं। बांधा गया चर्च पे भी, आपने वो तस्वीर भी देखी है। और मस्जिदों के गेट पे जो गाने हैं वो तो चल ही रहे हैं साहब, वो तो रुक नहीं रहे हैं। लोग सोशल मीडिया पर लिखते हैं कि आखिरी में राम जी को भी मस्जिद में ही जाके सुकून मिलता। ये सोशल मीडिया पर लोगों ने ट्विटर पर खूब लिखे हैं, क्योंकि आप सारे जुलूस के लेके वहीं पहुंच जाते हैं। अरे भाई, इतनी बड़ी दुनिया, भारत इतना बड़ा देश है, दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है, लाखों सड़कें हैं, घूमिए ना आप, आप घूम घाम के वहीं, घूम घाम के वहीं, तो आपका कद छोटा हो रहा, आपकी बदनामी हो रही है, आपका धर्म जो है वो धूमिल धुंधला सा दिख रहा है, उसकी तस्वीर साफ नहीं हो रही। रामचंद्र जी के कद को इतना छोटा मत कीजिए, ठीक है। रामचंद्र जी के विषय में शायर मशरिक अल्लामा इकबाल ने कहा कि है राम के वजूद पर हिंदुस्तान को नाज, अहले नज़र समझते हैं जिनको इमाम हिंद।
हम इमाम हिंद मानते हैं और आप उनको माने इस तरह से प्रस्तुत करते हैं कि हिंदुस्तान का मतलब उसका नाम लेना और किसी पर हमला कर देना, नाम लेना और किसी के घर में घुस जाना, नाम लेना और मैं बहन की गाली दे देना, नाम लेना यानी यानी कि नॉन मुस्लिम, भारत का मुसलमान, भारत का ईसाई, भारत का आदिवासी, भारत का सिख या दूसरा तबका, अगर कोई ज़ोर से बोल दे जय श्री राम, हमें सुकून होना चाहिए कि कोई राम भक्त है हमारे पास, ये राम जी के पद चिन्हों पर चलेगा तो हमें ये हमारी मदद कर देगा, ये पथ मन प्रदर्शक होगा, ये रास्ता दिखाने वाला होगा, ये अच्छा व्यक्ति होगा। लेकिन यकीन जानिए भारत में जो माइंडसेट है, अगर कहीं से ज़ोर से आवाज़ आ गई जय श्री राम, तो आदमी कहता है जल्दी छोड़ो काम और जल्दी से यहाँ से भागो, निकलो, कहीं आ गया। कौन आ गया आप समझ लो, सब बात बताने की ज़रूरत नहीं। और यही इस देश में हो रहा है। तो मोदी जी और योगी जी और हिंदू धर्म के संत जितने भी हैं उनसे मैं विनती करता हूँ, ये खौफनाक नाम नहीं है, ये डरावना नाम नहीं है, ये डर, दर्दनाक नाम नहीं है। ये नाम अगर आपने कहा है कि चेतना है, जागृति है, मैंने क्या क्या जो शब्द आपने इस्तेमाल किए वो तो व्यवहार में दिखना चाहिए, धरातल पर दिखना चाहिए। यदि नहीं दिखा तो इसका मतलब है कि आपकी कथनी और करनी में अंतर है और आपको इसका खामियाजा स्वयं भुगतना पड़ेगा। स्वयं आपके लोग भागेंगे, पहले भी भागे थे, हम लोग भागे हुए में से हैं भाई, भागे अब सब कन्वर्टेड हैं, कोई विदेशी थोड़ो न है।
भागे हुए में से मतलब?
लोग कहते हैं मुगल के वंशज, मुगल के वंशज तो योगी जी हो भी सकते हैं, हम नहीं हो सकते हैं। योगी जी इसलिए हो सकते हैं कि बाबर से लेकर अकबर से लेकर और शाहजहां से लेकर औरंगजेब तक, औरंगजेब तक सैकड़ों शादियां जो हुई हैं मुगलों की, वो राजपूतों से हुई हैं। इनके रिश्ते थे, बेटी रोटी का रिश्ता था, शासन प्रशासन का रिश्ता था, हमारा कोई संबंध नहीं था। मुगलों के तमाम हरम में, मुगलों की तमाम पत्नियों में एक भी अंसारी, मंसूरी, राय, हललखोर, चमेला, जोजा, नट, बक्को, नाई, धोबी आप दिखा दो, दिखा दो आप तो मैं मानूं। हम कैसे वंशज होंगे भाई? वंशज तो वो होंगे जिन्होंने शादियां की, वंशज तो वो होंगे जो उनके साथ बैठे थे। तो हम नहीं, हम मूल निवासी हैं, हम भारतवासी हैं, हम कन्वर्टेड मुस्लिम हैं। हमारे पूर्वजों को लगा कि इस धर्म में कुछ कमी है, कुछ त्रुटि है, आप लौट चलें। लोग शांति के पास, अमन के पास, प्यार के पास, दस्तरखान के पास, एक साथ बैठ के खाने वालों के पास, एक साथ नमाज पढ़ने वालों के पास चले गए और जा रहे हैं, और आज भी जा रहे हैं, और आने वाले दिनों में बढ़ेगा कन्वर्जन। मुसलमानों घबराने की तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है। इनको उपद्रव मचाने दो, इनको राम का नाम बदनाम करने दो, इनको ही नुकसान होना है, हमें नहीं होना। हमें तो दो चार दस लोग मरेंगे, मरेंगे, मर ही रहे हैं, ऐसे भी मरेंगे वैसे भी मरेंगे। जब लोग धर्म से हटते हैं, धर्म के रास्ते से हटते हैं और उनके अंदर बहु बहुसंख्यकवाद वाली जो सोच डेवलप होती है कि हम ही हैं और कोई नहीं है, मार डालेंगे, तोड़ डालेंगे, तो उनको देर सवेर वो नुकसान। देखिए, जिसका बच्चा गुंडा होगा उस परिवार की बर्बादी का हम बर्बाद हो गया ना, पूरा परिवार बर्बाद हो गया ना भाई। हम क्यों नहीं बर्बाद हुए? एक मतलब उदाहरण दे रहा हूँ, सैकड़ों नाम हैं। कहीं ना कहीं आप जब रास्ते गलत चुनोगे तो खमियाजा आप ही भुगतोगे, हम नहीं भुगतेंगे। तो ये जो राम जी के नाम पर लोग बढ़ रहे हैं जिस रास्ते पर, तो राम जी के मानने वाले ही को घाटा होना है, हमें नहीं होना। हम क्यों परेशान हो? हमें पता है आप कितने बड़े आयोजन कर लो। योगी जी ने एक बयान दिया था, सत्ता ही धर्म होता है, टीवी चैनल पर इंटरव्यू में सच कहा योगी जी ने। हाँ सच कहा, सत्ता ही हिंदू धर्म को बचाए हुए है, सत्ता ही बचाए हुए है, ये भी आप जान लीजिए। अगर सत्ता में ये ना होते तो धीरे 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 लोग निकलते चले जाते बड़ी तेज़ी से। यहाँ क्रिश्चियनिटी बड़ी तेज़ी से, यहाँ सिखिज्म, सिख धर्म कहाँ से आ गया? अच्छा, तो इस्लाम पर तो आरोप लग रहा है पाकिस्तान से आ गया, कब्रिस्तान से आ गया, अफगानिस्तान से आ गया, तुर्कमानिस्तान से आ गया, अजरबैजान से आ गया, पता नहीं कहाँ कहाँ से आ गया। लेकिन सिख कहाँ से आ गया? सिख कनाडा से आ गया क्या? अरे सिख कनाडा में जो गया वो भारत का वाक्य क्या है? सिख तो यहीं का है ना, वो भी तो हिंदू है पूर्वज। सिख से जाके पूछिए आपका धर्म क्या है, तो सिख। तो एक नहीं है भाई, ये तो एक बात मैंने आपको कह दी। बौद्धिज्म में अभी तो आ, साल छः महीने भी नहीं हुए, मंच लगा लगा के लोगों ने कन्वर्जन किया, बाईस प्रतिज्ञाएं पढ़ी गई हैं। अभी एक मंत्री जी हैं भी, कुछ देर पहले थे कार्यक्रम में, वो मंत्री जी है बेचारे जो है अपना मंत्री पद भी गंवा बैठे इसी चक्कर में। हो रहा है, हमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है भाई।
पर जो घटनाएं हो रही हैं, अब देखिए उसमें नुकसान किसका है?
हम्म।
इस देश की प्रॉपर्टी फूकी जा रही है, चाहे वो किसी गरीब की हो, ठेले वाले को पलटा जा रहा है, कपड़े वाले की दुकान फूकी जा रही है, और ये हो रहा है कब तक?
देश देश देख रहा, देश के बहुसंख्यक देख रहे हैं। ऐसा नहीं है कि देश की बड़ी आबादी जो है वो कॉम्युनल है, बड़ी आबादी सेकुलर है। यहाँ का खमीर जो भारत का है वो सेकुलर है, यहाँ की मिट्टी सेकुलर है, यहाँ की सोच सेकुलर है।
क्या उन सेकुलरवादियों को नहीं पता चल रहा है कि उनकी गली मोहल्ले में कोई जा रहा है तो वो पहले खड़े हों, आपके आगे खड़े हों कि नहीं आ सकते तुम?
पता चल रहा, चल रहा नहीं, पता चल रहा है। थोड़ा सा देखिए, भय का माहौल है, खौफ का माहौल है, डर का माहौल है, पता सबको चल रहा है क्या हो रहा, सभी लोग देख रहे हैं, सुन रहे हैं। आप जैसे चैनलों के जरिए भी खबरें जा रही हैं, सोशल मीडिया पर सारी खबरें आती रहती हैं छन छन कर, जो कुछ मजहब के नाम पर हो रहा है इस मुल्क में, और ख़ास करके जो अब राम जी के नाम पर जो कुछ हो रहा है वो पूरा देश देख रहा, पूरा देश देख रहा। मुझे उम्मीद है देश के लोग इसको गंभीरता से लेंगे।
कब?
अब प्रतीक्षा कीजिए, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। उथल पुथल दुनिया की तारीख में बहुत कुछ हुआ, भारत में भी हो रहा, तारीख का एक हिस्सा है ये उथल पुथल होना।
नहीं, आपने कहा जैसे ज्यादा जो मेजोरिटी है वो सेकुलरिज्म वाले हैं, जब आपके ऊपर कोई अत्याचार कर रहा है या कोई भी व्यक्ति आगे आ रहा है तो फिर वो आगे बढ़कर आपके आगे क्यों नहीं खड़े हो रहे?
ये ये सवाल ये सवाल मैंने कई बार उठाया कि जैसे मॉब लिंचिंग होती है, मेरी मॉब लिंचिंग हो रही है, अफराजुल की हो रही है, तबरेज़ की हो रही है, पहलू खां की हो रही है, किसी की भी हो रही है, तो मॉब लिंचिंग करने वाले तो चुटकी भर लोग हैं, मुट्ठी भर भी नहीं है, लेकिन बाकी लोग जो तमाशेबीन हैं वो तो Sapa, Baspa, Congress, RJD, JDU, TMC, CPM, CPI इत्यादि इत्यादि सेकुलर पार्टियों के हैं। वो क्या कर रहे हैं? उन्हें कम से कम ये तो कहना चाहिए आगे आकर, भैया इसको क्यों मार रहे हो, ये तो मेरा वोटर है और वो भी एग्रीमेंट किया हुआ वोटर है। आप देखिए ना, कस्में खिलाई जा रही है। ममता बनर्जी ने राम का कसम नहीं खिलाया, ताज्जुब की बात है। ममता बनर्जी अल्लाह का कसम खिलवा रहे हैं। ममता बनर्जी कह रही है अल्लाह की कसम खाओ भाजपा को वोट नहीं देंगे। दीदी, मुसलमान वोट देता ही नहीं है, दिया ही नहीं है, देगा ही नहीं, आप इसको कसम खिला रहे हैं, जो दे रहा उसको कसम खिलाइए ना। जो
सवाल यहाँ पर वोट का या वोट बैंक का नहीं है, सवाल इंसानियत का है।
मैं एक माइंडसेट का कह रहा हूँ। तो जो सेकुलरिज्म के आर में कुछ हमारे लीडरान भी जो मैंने मिसगाइड कर रहे हैं, मिसलीड कर रहे हैं, उनको मैं सतर्क करना चाहता हूं। आम जन यहाँ का सेकुलर है, बड़ी आबादी यहाँ का बहुत अच्छी सोच का है, लेकिन कहीं ना कहीं वो चुप है। उसकी चुप्पी का, उसकी चुप्पी का ये चुटकी भर लोग, मुट्ठी भर लोग फायदा उठा रहे हैं। इसलिए मैं देश के उन तमाम सेकुलर सोच रखने वालों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं, अब आप चुप मत रहिए। आपके सामने अगर कोई राम का नाम लेता है तो दिल बड़ा होना चाहिए, खुश होना चाहिए कि कोई राम भक्त आया है। लेकिन आज जैसे नारा मेरे कान में आ जाए जय श्री राम, भगदड़ मच जाता साहब, आ गया कोई लगता है मामला। ये सोच बदलिए देश में, और अगर इस देश सोच को नहीं बदलेंगे तो नुकसान उनका होगा जो अपने आप को करोड़ों करोड़ों में गिनाते हैं। सौ करोड़ सनातन धर्मी हैं, वो बाद में उनकी गिनती नब्बे अस्सी सत्तर साठ होते होते जो कहा जा रहा है ना पचास और पचहत्तर सन बार बार गिनाया जाता है, टीवी डिबेट पे आप देखते ही होंगे। इसीलिए ये प्लान लाओ, वो प्लान लाओ, सीए लाओ, एनआरसी लाओ, यूसीसी लाओ, फैमिली प्लानिंग लाओ, फलां लाओ, सारे हथकंडे हो रहे हैं। यूनिवर्सिटियों पर ताला लगाओ, इनके पढ़ने पर रोक लगाओ, इनके बढ़ने पर रोक लगाओ, इनके फलने फूलने पर रोक लगाओ, वो सब कुछ जो हो रहा है वो कुछ भी आप कर लो, उल्टी पड़ गई सब तदबीर है, कुछ भी दवा ने न काम किया और आखिर ये बीमार दिल ने आखिर काम तमाम किया। अंतोगत्वा जिस रास्ते पर ये चल रहे हैं, ये रास्ता इनको माइनस पर लेकर जाएगा, ये रास्ता इनको हर हाल में नुकसान दिलवाएगा, ये रास्ता उनकी आबादी को कम करेगा, उनकी आस्था को कमज़ोर करेगा, उनकी सोच पर ग्रहण लग जाएगा। जो लोग आज दर्शन के लिए लाइन लगाए हुए हैं, कल को वो गंभीर होकर कभी एकांत में सोचेंगे कि राम जी के कद को जिस तरह से पेश किया जा रहा है इस देश में, राम जी का नाम जिस तरह से भय का बनाया जा रहा नाम, इससे तो राम जी का कद छोटा हो रहा है। तो राम जी के प्रति सच्ची श्रद्धा रखने वाले लोग आगे आकर ऐसे लोगों से खुद लड़ेंगे। इंतजार कीजिए, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है।
चलिए।